नमस्कार, जनतंत्र टीवी देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ साहिल दुलिया। तो शुरुआत करते हैं। पिछले कुछ दिनों में भारत के कई राज्यों में लाखों पक्षियों की मौत हो चुकी है। चार राज्यों हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, केरल और राजस्थान ने बर्ड फ्लू की पुष्टि कर दी है, जिसके बाद इसके संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए कई और राज्य भी अलर्ट हो गए हैं। वहीं जनतंत्र टीवी के पॉलिटिकल एडिटर अखिलेश मिश्र से बातचीत में केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान ने कहा है कि बर्ड फ्लू से ज्यादा फिक्र करने की जरूरत नहीं है।
देश एक तरफ कोरोना के संकट से जूझ रहा है तो दूसरी तरफ बर्ड फ्लू ने दस्तक दे दी है। हमारे साथ संजीव बालियान जी हैं। संजीव बाल्यान जी, बर्ड फ्लू, कोरोना, लग रहा है एक के बाद एक तमाम संकट आता जा रहा है। कितना बड़ी चुनौती मानते हैं आप फिलहाल बर्ड फ्लू को?
देखिए, 2015 से हर वर्ष, 2006 में पहली बार हिंदुस्तान में आया और 2015 से हर साल बर्ड फ्लू के इंसिडेंट्स रिपोर्टेड होते हैं अलग अलग प्रदेश से, कुछ प्रदेशों से। इस बार भी चार प्रदेश से रिपोर्ट आई है। बहुत ज़्यादा चिंता की बात इसलिए नहीं कि ये तो माइग्रेटरी बर्ड्स की वजह से आई है या कौवे उनमें से आई है, कहीं एक कोई अलग से एक बहुत बड़ा स्प्रेड इसका भी नहीं हुआ है। और ये हर साल होता है इतना, कई बार रिपोर्ट ध्यान जाता है, कई बार नहीं जाता, तो कोई बहुत बड़ी चिंता की कहीं भी विषय देश में नहीं है इस पर।
नहीं, ऐसा माना जा रहा है कि वो हरियाणा में मुर्गियां मर गई चार लाख, उसमें अभी उसकी रिपोर्ट नहीं आई है और माना जा रहा है कि शायद वो बर्ड फ्लू का पहला ऐसा मामला हो जो मुर्गियों में पाया गया हो। ठीक है, देश में चिंता आपको लगता नहीं है कि जो माइग्रेटरी बर्ड आई है अभी तक वहीं तक सीमित है, लेकिन हरियाणा की रिपोर्ट आने तक चिंता बढ़ गई है?
नहीं, बहुत ज़्यादा चिंता मैं इसलिए नहीं मानता कि हर साल कुछ न कुछ इंसिडेंट्स हुए हैं और वो कंट्रोल कर लिए गए हैं लोकल स्तर पे। जिस एरिया में आएंगे उस एरिया को एक किलोमीटर को तुरंत वो करेंगे और अगर एक परसेंट ऐसी संभावना होती है कि रिपोर्ट्स के बाद, तो उसमें कहीं चिंता की बात नहीं, बात बाहर स्प्रेड होने के बहुत ज़्यादा चांसेस नहीं है। ये वायरस अब लोकलाइज हो चुका है। पिछले सात साल का अनुभव यही बताता है कि जहाँ आता है थोड़े से इलाके में रहा और थोड़े दिन बाद डिसअपियर हो गया।
सर, ये लोगों के मन में संदेह है कि लोग चिकन खाना छोड़ दे रहे हैं, कई बार अंडे खाना छोड़ दे रहे हैं। क्या आप देशवासियों को आश्वस्त कर सकते हैं कि इस तरह के कोई सावधानी बरतनी चाहिए या चिंता की कोई बात नहीं है?
2006 से avian influenza हिंदुस्तान में आया, आज तक इसका ह्यूमन में ट्रांसमिट होने का एक भी केस आज तक नहीं हुआ है। चूँकि हम लोग चिकन या एग को उबाल के पका के खाते हैं तो वायरस वैसे ही मर जाएगा। एक परसेंट अगर होगा भी तो भी कोई संभावना नहीं। पहली बात तो पूरी पोल्ट्री फ्री है इससे अभी तक देश की। बड़े बड़े तीस कंपार्टमेंट जोन है पूरे कंट्री में, उनमें से कहीं कोई रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है इस तरह की, तो कहीं कोई चिंता का विषय नहीं, जिसे जो करना वो कर सकता है।
मतलब चिकन मटन खाने में कोई दिक्कत नहीं है?
नहीं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा, आपको क्या लगता है कि ये जो परीक्षा होगी इसके माध्यम से आप क्या अचीवमेंट करना चाहते हैं, क्या लक्ष्य अचीव करना चाहते हैं?
ओनली अवेयरनेस, गाय के बारे में लोग अवेयर हों, वो भी कामधेनु आयोग करना चाहता है, मंत्रालय इस काम को नहीं कर रहा है, कामधेनु आयोग की परीक्षा है।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो ऐसे संजीव बालियान जी जो कह रहे थे कि बर्ड फ्लू को लेकर बहुत ज़्यादा कोई चिंतित होने की जरूरत नहीं है और इस पे पूरे तौर पे कुछ राज्यों तक मामला सीमित है और ये पूरा तौर पे मामला कंट्रोल में है। कैमरामैन सेरा के साथ अखिलेश मिश्र, जनतंत्र टीवी, दिल्ली।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.